हिमाचल प्रदेश के चुनाव खत्म हुए नतीजे आ चुके हैं कॉंग्रिस ने बहुमत हासिल कर लिया है और सरकार बनाने जा रही है जीते और हारे कई कैनिडेट्स की चर्चा हो रही है लेकिन क्रिपाल सिंग परमार काफी खास है क्रिपाल परमार वही नेता है जो बीजेबी से टिकट की चाहत पाले गुए थे लेकिन टिकट ना मिलने पर वो बागी हो गए और निर्दलिये चुनावी मैदान में उतर गए क्रिपाल परमार उस वक्त खबरों में आये थे जब पी एम मोदी ने उन्हें फोन करके चुनाव लड़ने से मना किया था कि आप चुनाव ना लड़ने और मेरी बात मानिये आप ये वीडियो देखिए अ लोश करिव'? अ लोश अजियो जया बानिये न्हे खबड़ि़ जी हो एक उन्हे आता है लोश समय के ngःजी हो जुनावी आसा में आता हुआ ह्पाल जेखिए जेखिए मुद्जी जी मैं एक बात करू हूँ मुधिरी मैंने नड़ाजी ने मेरे को इतना द्रील किया 15 साल बहुत रोल है जी कम नहीं है मेरे लिए तो भुवान भुवान का देश है वीडियो में एक काफी सुनाई दे रहा है कि कैसे पीम मोदी कृपाल परमार को मना रहे हैं और परमार खुद भी पीम से नर्मी से पेश आ रहे हैं साथ ही कृपाल सिंग परमार बीजेपी के राष्रीय अध्यक्ष जेपी नड़ा की शिकायत कर रहे हैं अलाकि पीएम मोधी अपनी बात पर अडिग रहे और बाद में कृपाल परमार भी अपनी जित पर अड़े रहे और चुनाव भी लड़ा। हिमाचल की फतेपूर सीट से कृपाल परमार चुनाव लड़े लेकिन हार का सामना करना पड़ा। फतेपुर सीट का हम आपको हाल बताते हैं फतेपुर सीट पर कॉंग्रेस के भवाने सिंग पठानिया को 32,453 वोट मिले बीजेपी के राकेश पठानिया को 25,462 वोट मिले वहीं तीसरे नंबर पर आए क्रिपाल सिंग परमार को सिर्फ 27,94 वोट मिले क्रिपाल परमार साल 2017 में बीजेपी के उमीदवार थे लेकिन चुनाव हार गए क्रिपाल सिंग परमार बीजेपी के पूर्व राजसवा सांसत भी रहे हैं और पूर्व प्रदेश उपाद्यक्ष भी इस बार जब उन्हें बीजेपी से टिकट नहीं मिली तो उन्होंने निर्दलिये ही चुनाव लड़ने का फैसला किया पतेपुर सीट से उन्होंने निर्दलिये परचा भर दिया और मैदान में उतर गए बीजेपी ने अपने ओफिशल कैंडिडेट के खिलाफ चुनाव लड़ने के कारण उन्हें पार्टी से 6 सालों के लिए निकाल दिया और इस तरह से वो एक्सपेल्ड बीजेपी मीदवार बन गए टाइमस नौन भारत डिजिटल ओरिजन्स की रिपोर्ट